नमस्कार, मैं doctor Arpan Chaturmata, Sanjeevani CBCC USA cancer hospital. मैं कैंसर सर्जन हूँ और मैं आपको बताना चाहूँगा कि अब कैंसर युवा लोगों में बहुत देखने को मिल रहा है। मुख्यतः उसका कारण है लाइफस्टाइल में चेंजेस, हमारी दैन दिनचर्या में बहुत ज़्यादा फ़र्क आया है। स्पेशली गर्भाशय के कैंसर के बारे में बात किया जाए तो सी एंडोमेट्रियम जो है वो मोटापे के कारण, शुगर डायबिटीज़ के कारण और हाइपरटेंशन, ये तीन इसके मुख्य कारक हैं। और देख रहे हैं आप कि अभी की जो लाइफ है उसमें कहीं ना कहीं लोगों को मोटापा बहुत बढ़ रहा है, वेस्टर्न डाइट के कारण, जंक फूड के कारण, ये सब चीज़ें जो हैं ये युवा लोगों में कैंसर बढ़ा रही है। हम इससे बच सकते हैं अगर हम हमारी डाइट का ध्यान रखें, नियमित एक्सरसाइज करें, करीबन एक डेढ़ घंटे की रोज़ एक्सरसाइज करना, योगा करना, मेडिटेशन करना, मोटापे से बचना, ब्लड प्रेशर के कारण अगर कुछ पता चलते तो उन्हें रूल आउट करना, कुछ शुगर की बीमारी अगर आ रही है तो उसे नियमित तरीके से कंट्रोल करना, दवाइयों से, एक्सरसाइज से, जो भी तरीके से आप उसे कंट्रोल करें, उससे हम यंग लोगों के कैंसर को बचा सकते हैं। कहीं ना कहीं हम लोग जो होटलों में खाना खा रहे हैं बहुत सारा, उनमें प्रिजर्वेटिव्स बहुत सारे होते हैं, वो प्रिजर्वेटिव भी कहीं ना कहीं बहुत सारे हमें कैंसर करा रहे हैं। गर्भाशय के भी कैंसर हम देख रहे हैं कि जिनमें वेस्टर्न डाइट ज़्यादा है, प्रिजर्वेटिव ज़्यादा है, उन लोगों में गर्भाशय का कैंसर ज़्यादा देखने को मिल रहा है। अब ना, अब के दिनों में हमने देखा है कि जो अल्कोहल ले रहे हैं, आजकल लड़कियों में भी अल्कोहल का टेंडेंसी बहुत बढ़ गया है, स्पेशली हम छत्तीसगढ़ में भी देखते हैं तो, तो जो अल्कोहल के कारण भी मोटापा या ये सब बढ़ता है, इनसे भी कहीं ना कहीं शरीर में बहुत सारे कैंसर बढ़ रहे हैं। हम इन्हें जल्द से जल्द पकड़ें, इसका जल्द से जल्द इलाज करें तो कम से कम इलाज में इससे हम दूर भाग सकते हैं। पहले तो इन्हें होने के जो भी कारण है उन्हें दूर करें, और अगर हो भी गया है तो जल्दी पकड़ने के तरीके स्क्रीनिंग करें, पैप स्मीयर करें, यूएसजी करें, सोनोग्राफी करें पेट की, और गर्भाशय में अगर कोई भी छोटी बड़ी गांठ दिखती है तो उसे कैंसर स्पेशलिस्ट को दिखाएं। कहीं ना कहीं देख रहे हैं आप इन 20 से 30 सालों में कैंसर देखा जाए तो डबल जैसे रेट में हमें देखने को मिल रहा है। उसका मुख्यतः कारण जंक फूड जो रहते हैं कई बार रखे हुए रहते हैं, उनको बार बार गर्म किया जाता है, एक बार, दो बार, तीन बार, उसमें उनमें नाइट्रोजामीन्स, नाइट्रेट्स, बेंजीन, ये सब कंपाउंड का डेवलपमेंट हो जाता है और ये जो है ये कार्सिनोजन होते हैं, ये कैंसर कराने में बहुत ज़्यादा कारक होते हैं। दूसरा, जंक फूड में जो फैट होता है, ट्रांस फैट होता है, इससे मोटापा बढ़ता है और इस मोटापे के कारण भी कहीं ना कहीं कैंसर बढ़ता है। मोटापे में इम्यूनिटी कम होती है, मोटापे में हमारा जो इम्यूनिटी के सेल्स है जो कैंसर सेल को मारने की शक्ति रखते हैं वो भी कम हो जाते हैं, और ख़ुद मोटापा जो रहता है वो कैंसर सेल को न्यूट्रिशन देता है, इस कारण से उनकी अच्छी बढ़ोतरी होती है। इस तरीके से देखा जाए तो जंक फूड जैसे वेस्टर्न कंट्रीज़ में कैंसर पहले बहुत ज़्यादा था और वही ट्रेंड अब इंडिया भी फॉलो कर रहा है, और इंडिया में भी जो पहले 25 या 28 में से एक स्त्री को कैंसर होते थे स्तन के या गर्भाशय के, वो अभी हम लोगों को 20 या 18 में भी या 15 के रेट में देखा जाए तो किसी किसी शहरों में तो 12 में से हर एक स्त्री को कैंसर देखने को मिल रहे हैं।